दोस्तों आज में आपके लिए समुंदर के नीचे खोजी गई पांच सबसी रैस्यमें चीजे लेकर आया हूँ जिन मेंसे कुछ तो इतनी डरावनी है जिनके बारे में जानने के बाद आप समुंदर के नजदीक भी नई जा पाओगे अंडर वाटर रिवर इस नदी को खोजे गए सिर्फ 10 साली हुए है जो करीब 100 सालों से समुंदर के नीचे बै रही है जिसे देखकर विज्यानिक भी चोक गए क्योंकि इससे पहले किसी नदी को पानी के नीचे बैते हुए कभी नहीं देखा होगा जो दिखने में काफी डरावनी लगती है जिसके अंदर पेड भी लगे हुए थे जो काफी डरावनी लग रही थी और एक ज़र्णा भी था जो यूरोप की सबसे बड़ी नदी से दस्त गुना जादा बड़ी नदी थी जिसके अंदर पेड़ भी लगे हुए थे मारियाना साउंड आप सभी लोगों को पता ही है कि समुंदर का सबसे गेरा इस्सा मरियाना ट्रेंच है साल 2014 में जब वेक्यानिकों को पानी के नीचे से एक डराउनी आवाज सुनाई दी तो सभी लोग डर गए क्योंकि उनका ये मानना था कि ये अवाज एक ऐसे जानवर की है जिसकी साइज काफी विसाल थी या फिर ये मान लीजिए कि वो समुंदर का सबसे विसाल जानवर था जो किसी भी बड़े जहाज को पल भर में तबाह कर सकता था कुछ लोगों का तो ये भी मानना है कि ये बलोप नाम का क्रियेचर है साल 1985 के एक व्यक्ति के डिवाइस ने एक स्ट्रेंज अबजेक्ट को खोज निकाला जब उसने उसके नजदीक जाकर देखा तो उसे पता चला कि ये 1885 के दो ट्रेन है हलांकी इनके बनने और खो जाने का रिकोर्ड आज तक नहीं मिले सायद इनके बन जाने के बाद इन्हें जहाज की मदद से कहीं ले जाया जा रहा था लेकिन तुफान में फशने की वज़े से ये समुद्र में जा गिरे अनेक्स्प्लोडेड न्यूक हली में कुछ समय पहले वाटर डाइवर्स को समुद्र के नीचे एक बड़ा बोंब पड़ा हुआ मिला जो सायद वर्ल्ड वार टू से यहां था करीब सतर सालों तक पानी के नीचे रहने के बाद भी ये एकदम एक्टिव अवस्ता में था जो अगर गलती से फट भी जाता तो इसकी वज़े से किनारे पर मोजूद सैर में सुनामी तक आ सकती थी टीप सी मॉन्स्टर्स हम हर साल समुद्र के नीचे हजारों नई प्रजातिया खोजते हैं पर अभी भी कुछ ऐसे जीव है जिने घोजना अभी बाकी है जैसे कि फ्रिंग हेड सार्क हम्पबेग एंगलर फिस्ट दवेंपायर इल एंड अफकोर्स दवेलिकन इल जो समुद्र की गेराई में लोगों को डराने के लिए काफी है दोस्तों मुझे इस वीडियो को बनाने में काफी महनत लगी पर आपको इसे लाइक करने में सिर्फ एक सेकिन लगेगा इसलिए वीडियो को जरू लाइक कर दे और वीडियो के नीचे एक लाल बटने उस पिकली कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद प्लीज सब्सक्राइब करना न भूले